नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने अपनी टीम में महत्वपूर्ण बदलाव किया है। सचिवालय के कई वरिष्ठ अधिकारियों के दायित्वों में, उनके विभागों में फेरबदल हुआ है। यह कई मायनों में सामान्य सी बात है, लेकिन कई मायनों में यह बेहद असामान्य सी बात है। अधिकारियों के ट्रांसफर होते हैं और मंत्रियों की तरफ से अगर प्रतिक्रिया आई तो यह बात समझ लीजिए कि यह असामान्य है। Uttarakhand के पीडब्ल्यूडी मंत्री, लोक निर्माण विभाग के मंत्री हैं सतपाल महाराज। उनके प्रमुख सचिव हुआ करते थे आर के सुधांशु। आर के सुधांशु को मुख्यमंत्री ने दूसरी जिम्मेदारियों में लगाया है और आर के सुधांशु की जगह पर डॉक्टर पंकज कुमार पांडे को लाया गया है सचिव की भूमिका में। आर के सुधांशु प्रमुख सचिव पीडब्ल्यूडी थे, लेकिन उनकी जगह पर अब डॉक्टर पंकज कुमार पांडे सचिव पीडब्ल्यूडी होंगे। सतपाल महाराज की प्रतिक्रिया मीडिया कर्मियों ने जब ली तो सतपाल महाराज ने अपनी प्रतिक्रिया दी और खुशी जाहिर की, बधाई दी कि बहुत अच्छा हो गया कि उनके प्रमुख सचिव को बदल दिया गया है और पंकज कुमार पांडे को लाया गया है। और वो कहते हैं कि अब जो राज्य में लोक निर्माण विभाग के काम रुके हुए थे वो बहुत तेजी से होंगे। ये बात बहुत असामान्य है। कोई मंत्री अगर कहे कि उसके विभागों के काम उसके सचिव या प्रमुख सचिव के कारण से रुके हुए हैं तो इसे असामान्य बात ही माना जाता है। अपने कई अधिकारियों की शिकायत को लेकर सतपाल महाराज मुख्यमंत्री तक पहुंच चुके हैं, मुख्यमंत्री तक अपनी शिकायत दर्ज करा चुके हैं। कई लोग ऐसा कहते हैं कि सतपाल महाराज अपनी शिकायतें दिल्ली तक भी पहुंचा चुके हैं अधिकारियों के मामले में। अब यह देखना काफी महत्वपूर्ण होगा कि नए सचिव डॉक्टर पंकज कुमार पांडे के साथ सतपाल महाराज कैसे तालमेल बैठा पाते हैं और कैसे प्रदेश में जो काम रुके हुए थे, जैसे कि बात सतपाल महाराज ने खुद ही की है, उन कामों को गति प्रदान करते हैं। अभी के लिए साथियों फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। नमस्कार।